सो, अब आते हैं डिस्ट्रीब्यूशन what is distribution देखिए multiple version of Linux Linux के जितने भी वर्जन्स होते हैं जितने भी आए वर्जन सबको डिस्ट्रीब्यूशन कहा गया है ठीक है? और every distribution of Linux is free जैसे आपको पता है लाइनक्स फ्री होता है तो उसके जितने भी वर्जन आए सब फ्री है। तो कैन बी डाउनलोडेड फ्री वो आसानी से डाउनलोड किए जा सकते हैं ठीक है? इंस्टॉल इन मल्टीपल सिस्टम आप किसी भी सिस्टम में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Some some popular Linux distribution क्या है? Linux Mint Solus Manjaro Fedora Debian Elementary O S Ubuntu OpenSUSE ठीक है? ये कई सारे पॉपुलर लाइनक्स डिस्ट्रीब्यूशंस है और ये बने भी कैसे हैं? जैसे कई सारे लोग या कुछ कुछ लोग मतलब क्या होता है कि अपनी क्रिएटिविटी का इस्तेमाल करते हैं, अपना वर्जन निकालते हैं, वो पॉपुलर हो जाते हैं तो फिर लोग उसको इस्तेमाल करते हैं पॉपुलर तो वही चीज़ है कि आप अपना वर्जन निकालो और अगर वो फ़ेमस हो गया तो लोग उसको अच्छे से यूज़ करेंगे, है ना? तो each distribution has a different task on desktop मतलब कि आपके लिए, आपके पर्सनलाइज अलग अलग तरीके के डिस्ट्रीब्यूशन है अलग अलग तरीका है सिर्फ आपके लिए। आप उसको अपने, अपना जो भी आपका पर्टिकुलर काम है उसके लिए एक अलग लाइनक्स आपको वर्जन मिल जाएगा। तो some opt for modern interface कुछ ऐसे हैं जो पुराने नए आप इंटरफेस का इस्तेमाल करते थे जीनोम एंड एलिमेंट्री ओएस ठीक है? और ओल्ड ट्रेडिशनल डेस्कटॉप भी होते हैं जैसे कि ओपन सूस के डी ठीक है? तो I hope अब इसके बाद आप लाइनक्स के एक बेसिक वर्जन को लाइनक्स के एक बेसिक जो भी अब क्या होता है लाइनक्स आप अच्छे से समझ चुके हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम अराउंड फोर्टी इसकी कमांड्स करेंगे जो बेसिक कमांड्स होती है उसके बाद आप बोल सकते हो कि आपको एक बेसिक लेवल पे लाइनक्स अच्छे से आ गया है ठीक है।